देखिए आज हम आप लोग के लिए मैथ का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाए हुए हैं, जो कि वर्ड प्रॉब्लम। दोस्तों इस सब्जेक्ट में ना वर्ड प्रॉब्लम वाले जो मैथ होते हैं इसमें लगभग सभी बच्चे को दिक्कत होता है। तो आप लोग वीडियो को देखिए, हमें उम्मीद है कि आप लोग वीडियो देख लीजिएगा तो इस तरह का क्वेश्चन बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे सवाल जो है समझिएगा, four x square minus four x square minus four x plus one, ठीक है ना। अब यहाँ ए बराबर आपका चार है, ठीक, और बी बराबर माइनस के चार है और सी बराबर जो है एक है, ठीक है। और देखिए यहाँ शून्यांकों का जो है हम लोग योगफल निकालते हैं और गुणनफल निकालते हैं, वही फार्मूला का यूज करना है, घबराइए मत, ठीक है ना। देखिए अब हमारे सामने जो है ये इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है। देखिएगा क्या होगा, तो अल्फा बटा बीटा होता है और प्लस यहाँ पर जो है अल्फा, अल्फा बटा बीटा होता है प्लस बीटा बटा अल्फा, ठीक। अब यहाँ पर क्या होगा, इसका लघुत्तम लेंगे, ठीक, तो अल्फा और बीटा, ठीक, और यहाँ इससे इसमें भाग करेंगे तो बीटा से बीटा खत्म हो गया, अल्फा बचा, अल्फा के पहरा अल्फा बढ़, तो अल्फा स्क्वायर प्लस यहाँ अल्फा, अल्फा से भाग करेंगे तो अल्फा खत्म, बीटा बचा, बीटा के पहरा बीटा बढ़, तो बीटा स्क्वायर। अब देखिए हम क्या करते हैं, इसका तो कोई फार्मूला होता नहीं है, तो हम लोग क्या करें, देखिए मान लीजिए मेरे पास दस है, तो दस में हम कहें कि दस में दो जोड़ते हैं और दो घटाते हैं तो क्या बचा, दस ही तो बचा। ठीक उसी तरीका से हम क्या करेंगे कि alpha square plus beta square, इसमें हम जोड़ते हैं टू अल्फा बीटा और यहाँ घटा देते हैं टू अल्फा बीटा। अगर ऐसा करते हैं तो क्या होगा, मान लीजिए वही तो आया जो alpha square plus beta square रह जाता है। अब यहाँ पे देखिएगा, अब हम क्या करेंगे कि यहाँ अल्फा और बीटा रहने देते हैं, ठीक है। अब देखिएगा ये जो है यहाँ से यहाँ तक का ये एक फार्मूला बनता है, अल्फा प्लस बीटा का whole square, alpha plus beta का whole square minus two alpha beta, और यहाँ पर आ गया क्या, यहाँ पर आ जाएगा अल्फा बीटा। इतना तो दोस्तों समझ ही गए होंगे आप लोग, ठीक है। अब देखिए हम लोग को पता है क्या होता है, यहाँ समझिएगा एक फार्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा का मान होता है माइनस के बी बटा ए, ठीक है ना, जिसको बोलते हैं हम लोग शून्यांकों का योगफल, ठीक। और यहाँ पर अल्फा अल्फा बीटा का मान होता है सी बटा ए, ठीक। अब वही चीज़ आप यहाँ देखिएगा दोस्तों, अल्फा प्लस बीटा का मान यहाँ पर है तो हम भरते हैं यहाँ पर क्या है, माइनस बी बाई ए का होल स्क्वायर, ठीक, माइनस दो, यहाँ अल्फा देखिए अल्फा बीटा का मान दिया है सी बटा ए, यानी सी बटा ए, और यहाँ पर देखिएगा दोस्तों इसका भी मान होगा सी बटा ए। ये तो क्लियर है आपका। अब देखिए, अब ये चीज़ हम यहाँ पर देखिए भरते हैं, आपको पहले ही यहाँ पर लिखवा दिए हैं कि यहाँ भरना है, तो क्या माइनस का यहाँ पर देखिएगा, माइनस का ये है बी, तो यहाँ भी माइनस का है, तो ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, इसका मान एक। यहाँ पर देखिएगा क्या है, ए का मान देखिए यहाँ पे एक बार हम लिख देते हैं, माइनस बी अब बटा ए का होल स्क्वायर, ए का whole square minus two C A और बटा में सी ए, यहाँ समझिएगा। अब देखिए भरते हैं यहाँ से मान, माइनस यहाँ और माइनस के चार, और ये पहले से माइनस तो प्लस का हो गया, अब बटा में ए भी तो चार है तो ये चार का होल स्क्वायर, ठीक, माइनस दो गुने सी कितना है, एक है, एक है, और ए कितना है, चार है, तो यहाँ से भरते हैं, और यहाँ पर एक बटा देखिए सी का मान एक है और ए का मान चार है, तो यहाँ पे भरते हैं, ठीक। अब देखिएगा इससे तो ये कैंसिल हो गया, तो एक का स्क्वायर हो गया और माइनस के ये इससे ये काट दिए दो, यानी एक बटा दो और बटा में एक बटा चार हुआ, ठीक। अब यहाँ एक के स्क्वायर बटा वन और यहाँ पर एक बटा दो और यहाँ पर एक बटा चार। अब देखिएगा यहाँ दो, अब दो हुआ और यहाँ पर दो माइनस एक और यहाँ पर एक बटा चार, ठीक। अब यहाँ घटाते हैं तो एक बटा दो और यहाँ पर एक बटा चार, और यहाँ पर देखिएगा, यहाँ से ध्यान से देखते चलिए, एक बटा दो और गुने में ये बदल गया, चार चला गया ऊपर और यहाँ पर एक आ गया नीचे, इससे इसको काट दिए दो बार में, इसका आंसर दो हो गया, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे, ठीक। जो दो नंबर सवाल है वो थोड़ा सा हटके है, ठीक है ना, आप ध्यान से देखिए और समझिए, ठीक है ना। देखिए किसी त्रिभुज के तीन कोण एक्स वाई तथा चालीस है, तो दो कोणों का जो दो कोण है एक्स और वाई के बीच का अंतर जो है तीस डिग्री है, तो एक्स और वाई का मान क्या होगा। तो देखिए समझिएगा, बहुत इजी से हम लोग समझ सकते हैं इसको, ठीक है ना। देखिए समझिएगा यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पर हम मानते हैं, हम लोग जानते हैं, ठीक है ना, हम जानते हैं कि त्रिभुज के त्रिभुज के तीनों कोणों का का योग 180 डिग्री होता है। ये दोस्तों तो आप सभी को पता है कि तीर, त्रिभुज जो है उसके तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, तीन कोणों एक्स वाई तथा 40 जो है तीन कोणों कोण दिया हुआ है, ठीक। तो देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं, मान लीजिए एक त्रिभुज बना दिए, ठीक, यहाँ पर एक त्रिभुज बना दिए, ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। ये वाला मान लेते हैं कि एक्स है और ये वाला मान लिए वाई है और ये 40 डिग्री है, ठीक। अब देखिएगा हम यहाँ पर तीनों कोणों का योग लिखते हैं, यहाँ x प्लस वाई प्लस 40 डिग्री बराबर 180 डिग्री, क्योंकि हम लोग जानते हैं इस चीज़ को, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या है, x प्लस वाई और ये इधर आ गया तो 80 डिग्री माइनस 40 डिग्री, x प्लस वाई बराबर यहाँ से घटाते हैं दोस्तों क्या होगा, 140 डिग्री। ये इक्वेशन वन हो गया, ठीक, समझिएगा, ठीक है ना। अब देखिए दूसरा का बात बोला है कि दो कोण x और y के बीच का अंतर 30 डिग्री है। अब फिर हम क्या करते हैं, फिर दो कोण की बात कर रहे हैं, दो कोण, ठीक है, दो कोण है। यहाँ x देखिएगा, यहाँ पर x और y के बीच के अंतर यानी x माइनस वाई के अंतर 30 डिग्री है। ये दोस्तों हमारा क्या है, दूसरा इक्वेशन हो गया, ठीक। अब देखिए इन दोनों को हम सॉल्व करते हैं, यानी और क्या करें, दोनों को सॉल्व करते हैं और क्या करें, x प्लस वाई बराबर 140 डिग्री और x माइनस वाई बराबर 30 डिग्री, यहाँ पर घटाया जाए, ठीक है। तो ये तो ख़त्म हो गया, लेकिन ये जुड़ गया टू बाई और यहाँ पर घटेगा कितना हो रहा है, जीरो में से जीरो गया इतना, और चार में से 110 डिग्री, इससे काटते हैं 110 और दो से काटते हैं इससे तो 55 आता है, यानी y के मान जो है 55, y के मान 55 डिग्री है, ठीक। अब देखिए y के मान 55 डिग्री है, हम लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक में y का मान रखने पर, ठीक है ना। तो समीकरण एक मेरा क्या है, यहाँ पर देखिएगा समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर चालीस डिग्री, ठीक। तो x रहने दिया जाए, y का मान निकल के आया है पाँच पचपन डिग्री और यहाँ पर एक सौ चालीस डिग्री। तो x बराबर ये उधर चला गया एक सौ चालीस डिग्री माइनस पचपन डिग्री, तो x यहाँ से घटाएंगे, दस में से पाँच गया तो पाँच, दस में से पाँच गया तो पाँच हुआ, यहाँ बचा कितना, तो देखिए यहाँ बचा तीन यानी तेरह, तो तेरह तो यहाँ पर आठ यानी पचासी डिग्री। अतः क्या हुआ यहाँ पर दोस्तों कि x के मान आया पचासी डिग्री और y के जो मान है कितना, पचपन डिग्री हो गया, ठीक। यही आपका आंसर होगा, ठीक है ना। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है ना। देखिए तीन नंबर सवाल जो है ध्यान से देखिएगा, ये वर्ड प्रॉब्लम सवाल है, आराम से अगर ध्यान से देखिएगा ना एकदम सीख जाइएगा, ठीक है। देखिए यहाँ बोला है कि समझिएगा, फिर सवाल बनाइएगा, दो धनात्मक संख्याओं का अंतर क्या है, तीन है। यदि प्रत्येक संख्या में से तीन घटा लिया जाता है तो उनका अनुपात दो अनुपात एक हो जाता है, तो संख्या क्या होगा, ठीक है। देखते हैं हम लोग क्या होता है। तो यहाँ पर माना दो धनात्मक संख्याएं x और y, ठीक। अब देखिएगा सवाल का है कि दो धनात्मक संख्याओं का अंतर, हम तो संख्या मान लिए x और y, according to question, question के अनुसार क्या बोला है कि x माइनस वाई बराबर तीन। देखिए आपके सामने ही कह रहा है कि दो धनात्मक संख्याओं का अंतर तीन है, तो दो धनात्मक क्या हम माने हैं, x और y, तो इसका अंतर तीन है, ठीक है। अब देखिए फिर क्या बोला है कि यदि प्रत्येक संख्या में से तीन घटा लिया जाए, प्रत्येक संख्या में से तीन घटा लिया जाए, तो मतलब क्या है कि ये आपसे भिन्न की बात कर रहा है। एक्स माइनस तीन घटा लिए और फिर क्या कर रहे हैं कि y माइनस तीन घटा ले रहे हैं, तो वो दो बटा, देखिए अनुपात की बात कह दिया है ना, तो इसका मतलब है कि वो बटा में ही कह रहा है, ठीक है ना। देखिए अब यहाँ पे आप क्रॉस गुना कीजिए, क्रॉस गुना करेंगे तो इधर एक से इधर गुना किए तो तीन और यहाँ पर तीन हुआ, या एक से करेंगे तो एक्स और यहाँ पर तीन माइनस के, ठीक। और इधर गुना करते हैं तो टू वाई और माइनस के छः होगा, ठीक। अब देखिए x को हम एक तरफ कर लेते हैं, y को एक तरफ कर लेते हैं, ठीक। तो x माइनस टू वाई और यहाँ पर माइनस के छः और प्लस के तीन हुआ, x माइनस टू वाई और बराबर में माइनस के तीन हुआ, ठीक है। इसको हम लोग बोलेंगे समीकरण दो। इतना तो क्लियर है आप लोग का। अब देखिए फिर हम क्या करते हैं, फिर समीकरण एक और दो को सॉल्व करते हैं। X माइनस वाई बराबर जीरो और यहाँ पर x माइनस टू वाई बराबर माइनस के थ्री, ठीक। अब यहाँ देखिए हम सोच रहे हैं कि x और x इक्वल है, काट देते हैं तो माइनस के कर देते हैं, यहाँ प्लस के हुआ, यहाँ माइनस के प्लस के हो गया। तो अब देखिए प्लस का मेरे पास क्या है, टू वाई है, तो ये माइनस के है तो इसमें से ये घट गया तो y बचा और ये इन दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है ना। तो कितना ये हो गया मेरा छः, ठीक। अब देखिए समीकरण एक में y का मान रखने पर, ठीक, तो समीकरण एक देखिएगा यहाँ पर है x माइनस वाई बराबर थ्री, तो x माइनस, जबकि y के मान आ गया है छः, तो यहाँ पर भर दिए छः, और ये x, x क्या हो रहा है कि यहीं रह गया, और इधर तीन प्लस छः और यहाँ x बराबर आ गया मेरा नौ। अतः हम कह देंगे कि x के मान नौ हुआ और y के मान छः होगा, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखिए बोला है कि यदि दो लगातार प्राकृत संख्याओं का गुणनफल बीस है तो उन संख्याओं को आप ज्ञात कीजिए। तो देखिए कैसे बनाना होगा, बहुत आसानी से हम लोग देखेंगे इसको, ठीक है ना। देखिए माना दो क्रमागत संख्या, दो क्रमागत मतलब प्राकृत संख्या का मतलब होता है कि एक संख्या उसकी बाद अगली संख्या फिर अगली संख्या। तो मान लीजिए हमने संख्या तो पता ही नहीं है, तो हम मानते हैं पहली संख्या x, ठीक, और अगला संख्या क्या आएगा, मान लीजिए आप पहला संख्या एक मानते हैं तो दूसरा संख्या दो आएगा, तो हम x माने हैं तो पता ही नहीं है, तो क्या करेंगे इसमें एक हम बढ़ा देंगे, क्योंकि अगला संख्या एक बढ़ाइएगा तो पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो ये प्रकृत संख्या मतलब लगातार संख्या। अब देखिए बोला है कि उनका गुणनफल, ठीक है ना, मतलब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है ना। अब देखिए कहा है कि दो लगातार प्रकृत संख्या का गुणनफल 20 है, तो मान लीजिए ये पहली संख्या हुआ और गुना डाल दें और ये दूसरी संख्या है, ठीक है, इसका गुणनफल कितना है तो 20 है, ठीक है। अब देखिए इससे गुना करते हैं, दोनों में करेंगे, इससे इसमें गुना किए तो एक्स स्क्वायर हुआ और इससे इसमें गुना करेंगे तो एक्स हुआ और इसको इधर ले आ लेते हैं 20 हुआ, ठीक है ना। अब देखिए इसको हम क्या करेंगे, 20 को इस तरीके से तोड़ेंगे कि गुना करके 20 आ जाए और जोड़ के या घटा के एक आ जाए, एक्स मतलब एक आ जाए, ठीक। तो मान लीजिए हम यहाँ पर चार और दो, चार और क्या करते हैं देखिएगा, इसका वैसे लघुत्तम आप निकाल लीजिए, यहाँ पर दो तो दस हुआ, फिर दो तो पाँच हुआ, तो यहाँ पर क्या हो रहा है दो गुने दो गुने पाँच, इसको अगर करते हैं तो चार, इसको करते हैं तो पाँच, तो हम लिख सकते हैं कि पाँच और चार। देखिए आप गुना कीजिएगा तो क्या होगा, बीस आ जाएगा, लेकिन इसमें से घटाइएगा तो इसको मानिए क्या, इसको मानिए प्लस के और इसको मानिए माइनस के। देखिए अगर प्लस माइनस को गुना कीजिएगा तो माइनस के बीस आ जाएगा, ठीक ना, और अगर घटाइएगा इसमें से तो आपका आ जाएगा प्लस के वन, यानी एक्स कह रहे हैं हम, ठीक है ना, वन को ही एक्स कह रहे हैं। तो यही चीज़ को हम यहाँ पे लिखेंगे x square plus five x और माइनस के फोर एक्स और माइनस ट्वेंटी, ठीक। अब देखिए यहाँ पर हमें कॉमन लेना होगा और यहाँ पे भी कॉमन लेना होगा, तो इसमें बताइए कौन संख्या से भाग लगेगा, तो यहाँ पर हम x ले लिए तो x प्लस फाइव और यहाँ पर देखिएगा दोनों में भाग लगाना है, ठीक है ना, तो किस संख्या से लगेगा, तो हम चार से भाग लगाते हैं, तो यहाँ x आया और ये माइनस इससे भाग किया तो ये प्लस के हो गया और इससे भाग करेंगे इसमें तो ये पाँच हो जाएगा, ठीक है ना, चार से भाग किए इसमें तो पाँच हो गया, ठीक। अब देखिए ये और ये इक्वल हो गया तो ए को ले लिए x प्लस फाइव और ये वाला और ये वाला एक साथ ले लिए, ठीक, बराबर में जीरो ले लिए। अब देखिए ये जो है जीरो इसके हिस्से का भी है, इसके भी हिस्से का है, तो इस तरीका से x प्लस फाइव बराबर जीरो, ठीक है, और यहाँ पर x माइनस फोर बराबर जीरो, तो x इधर x रह गया और ये इधर आ रहा है तो माइनस के इतना, और यहाँ पर देखिएगा x और ये इधर आया तो माइनस वाला प्लस के हो गया, अतः X का मान जो है माइनस के पाँच और चार आंसर है, ठीक है। इस तरीका से बनाइएगा लोग, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोग समझ रहे हैं।